नमस्कर दोस्तों स्वागा थे आपका फार्मा रोक्स की यूट्योब बेजिक इसने चैनल में आज के उडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे नर्व पेन की सभी दवायू के बारे में तो हम सिखेंगे डिटेल में और जानेंगे अलग-अलग टॉपिक्स को जैसे कि ये प्रॉब्लेम के बारे में बेजिक हम सिखेंगे फिर उसके सिम्टमस हो गिरा क्या होते है कोजिस क्या है डाइग्नोसिस कैसे हो सकता है ट्रीटमेंट के क्या अलग-अलग अप्संस अविलेबल है और कौन से मेडिसिन उसके अंदर यूज होती है तो डिटेल म मोबाइल एप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तब आते हैं टॉपिक प्योर समझते हैं नर्व पेइन की दावायों के बारे में तो सबसे पहले बेजिक समझ ले आप ये प्राब्लेम के बारे में तो इसमें स्प हम उसको कहते हैं तो ये हो गए उसके बारे में बेजिक आप जान लेते हैं उसके सीम्टम्स क्या होते हैं तो सबसे पहला सीम्टम ये है कि कंटिनियोस आपको जिए वो दर्द होता है और कई बार काफी ज्यादा दर्द होता है कि परसन जिए वो टॉलरेट भी नहीं कर प तो यह भी एक symptom है नरूपेन का तिसराम देखे तो सुई चुपनी जैसे ऐसा होता है कि सुई चुपनी से जैसा दर्द होता है ऐसा आपको कई बार ऐसा होता है फिर कई बार feeling loss हो जाती है वह एरिया कि ऐसा फिल करता है पेसंट कई बार burning sensation भी होते हैं महलें कि पैर के जो तल नियूरोंस से वह damage होना या फिर वह weak होना तो नियूरोंस कई बार कमजोर होने लगती है कि जिसके करण यह नियूरोपेथी के problems देखने को मिलते हैं और यह सबसे बड़ा reason है यह problem होने के लिए कि आपकी नस से जो है वह कमजोर होने लगी है second हम symptom देखे तो peripheral neuropathy के अंदर यह problem होता है कि जो blood flow जो होता है reduce हो जाता है आपके neurons तक तो उसके करण क्या होता है कि neurons को proper nutrition नहीं मिल पाता और जिसके करण क्या होता है वो neurons जो damage होती because जो हमारा blood है वो अलग-अलग nutrition as well as hormones से oxygen और CO2 वगेरा का circulation करता है इसी के थरो neurons जो healthy रहती है कि neurons को जो healthiness के लिए जो अलग-अलग nutrition चाहिए वो blood flow के थरो ही मिलते है पर अगर मानलो blood flow ही कम हो जाता है वो area में तो neurons जो वो weak होने लगती है कमजर होने लगती है और यह problem होत होता है तिसरा राट सेम problem होता है diabetes के अंदर के diabetes के अंदर जो नीरोपिथी का जो problem होता है neurons damage होने लगते है अगर कोई person काफी ज़्यादा alcohol consumption करता है तो उनमें भी यह symptom देखने को मिलते है नर्व पेन के फिर आपको brain या फिर spinal को injury हुई है तो उसके करण भी nerve pain का problem हो सकता है कि मानलों को spinal cord में injury हुई, brain में को injury हुई है तो भी यह problem हो सकती है फिर अभी जैसे हमने देखा कि जो nerve cell होता है वहाँ तक proper ब्लड नहीं पहुझ रहा, blood vessel damage हुई है या फिर ब्लड अच्छे से वहाँ पे नहीं पहुझता तो उसके करण जो हमारी neurons भी जो हो damage होने लगती ह फिर एक और major reason रहे है कि आपके सरीर के अंदर vitamin B12, B6 या फिर B1 की जो हो deficiency है तो यह तीनों vitamin की कमी के कारण भी यह problem होती बिकोज यह तीनों vitamin C से है कि neurons की healthiness के लिए जरूरी है तो अगर यह vitamin C आपके सरीर में नहीं रहेंगे तो neurons की healthiness नहीं रहती है और वो धिरे धिरे ज symptoms develop होते हैं उसी तरह से आपके सरीर के अंदर nutrition की कमी है अच्छे से आपको पोसक तत्वे आपको नहीं मिल रहे है या फिर आप डायेट ऐसा लेते कि जिसके अंदर पोसक तत्वे की कमी है तो भी यह problem जो हो सकती है अब बात आती है diagnosis के तो जो नसों में दर्थ होता है उसक जरूरी है सेकंड यहाँ पे physical examination करके चेक करना जरूर है कि कहाँ पे कौनसी location पे एक्जेट जो है वो patient को दर्थ हो रहा है फिर तिसरा sign and symptoms के basis के उपर भी diagnosis जो है वो यह problem का हो सकता है next option यहाँ पे यह बनता है कि जो निरोपेथी का एक problem जो है वो diabetes भी है तो patient का sugar level चेक करना जरूरी है तो blood sugar चेक करो as well as urine test भी चेक करो कि जिससे एक proper आप diagnosis जो हो कर पाते हैं फिर next option बनता है जो amazing test का किज़स के अंदर detailed diagnosis आपको पता चलती है कि कहाँ पर कोई injury हुई है तो वो CT scan या फिर MRI से जो हो पता चलता है तब बात है treatment कि treatment कैसे हम कर सकते हैं कौन से अलग-अलग options हमारे पास available है इसके इलाज के लिए तो अलग-अलग options है जैसे कि neurons की healthiness के लिए जो दवाई आ दिया जैसे कि macro nerve ford कटके जो tablet है वो neurons की healthiness के लिए काफी ज़्यदा जरूरी है तो मालने आपके neurons weak होने लगे और उसके करन नर्व पेन हो रहा है तो ये medications लेना जे वो काफी जरूरी बनता है तो ये एक option है vitamins के अंदर कि जिसके अंदर vitamin B12 है मैं को बोला माइन प्रिजंट है दूसरे vitamins प्रिजंट है आलफा लीन पोई कैसीड जी वो प्रिजंट है तो एक capsule जो पर डे के इसाब से इसको लेना होता है फिर दूसरा option आपके पास ये बनता है ये नियूरोबियन फोड का कि जो आपने deficiency जो थी क कि किसी के अंदर B6 के deficiency, B1 के deficiency 3 या फिर B12 के deficiency के करन ये problem होता तो ये problem को solve करेगी ये medication कि जो एक टेबलेट पर डे के हिसाब से ली जादी है इसे में तिसरा option आता है नियूरोबियन प्लस के टेबलेट का तो ये भी similar dose से patient जो वो यूज कर सकते हैं चौता option हमारे पास है व जो पेसेंट को लेनी होती है चाटा option हम देखे तो नियूरोकाइंट गोल्ड के capsules करेता है तो ये भी neurons के healthiness के लिए ज़रूरी है कि जो ऐसे vitamins और minerals प्रोवाइड करती है कि जो neurons के healthiness के लिए ज़रूरी है साथवा option हम देखे तो अब गर tablets तो patient ले रहा है फिर भी जे वो problem solve नहीं हो रहा तो week में एक बार ये injection के गिव options रहते हैं जैसे कि neurobin ford का injection patient जो वो week में एक बार जो लगवा सकता है तो इसका content आप देखे तो वही सब vitamins है कि जो उनकी deficiency के करण ये problem होता है फिर इसी में दूसरा option बनता है neurokind gold के injection का तो उसका भी content जो वो same है तो दोनों में से कोई एक injection जो वो use कर सकते हैं 9th option हम देखे तो अब ऐसे medications की जो आपकी नर्व pain को कम करेंगे अब तक जो एक से 8 option वो थे कि जो nutritions provide करते हैं ऐसे vitamins provide करते हैं, minerals provide करते हैं कि जो neurons की healthiness के लिए जरूरी है अब दर्द कम करने के लिए जो दवाई है तो उसमें एक प्रेगा बालेन का option रहता तो यहाँ पे एक combination है पुरा Resner plus करके tablet कि जिसके अंदर प्रेगा बालेन भी है, not reptiline भी है और methylcobal एमन मलते कि vitamin B12 भी दिया है और दो ऐसे medicines दिया है कि जो नर्व पेन को कम करते हैं और patient को काफी relax रखती है तो यह tablet जो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो ले सकते हैं फिर अगर combination आपको suit नहीं कर रहा है कोई side effects हो रही है तो single भी आते हैं प्रेगा बालेन की tablet 75 mg के strength के अंदर फिर गाबा पेंटिन का भी यह आपे option बनता है तो यह भी एक काफी अच्छी नर्व पेन को रोकने वाली दवाई है जिसके एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन मे दो बार जी वो patient ले सकता है आगे option हम देखे तो ointment and cream करेते हैं कि जहाँ पे आपको सबसे ज्यादा nerve pain हो रहा है वहाँ पे आप यह लगा सकते हैं कि एक option है area gaba ointment जिसके अंदर आप देखो कि gaba pentin available है, ketoprofen है, capsicin है और methyl salicylic, तो ऐसा ingredient है कि जो analgesic property provide करते हैं, pain killer के त यह को और option बनता है local anesthetics का क्लिग्नोकेन और प्रिलोकेन जो वो combination में तो उसकी cream भी patient जो यूज कर सकता है, अब आगे बात करते हैं, capsicin की, तो यह भी उसके ointment available होते हैं, उसके cream वगएर available होते हैं, तो वो भी patient दिन में 2 या फिर 3 बार, जहाँ पे ज़्यादा pain हो रहा ह हैं, वहाँ पे आप लगा सकते हैं, फिर tablets के हम बात करें, herbal and homeopathics के अंदर, तो SBL का यह product काफी अच्छा दा है, जिसके content के हम बात करें, तो hypericum, perforatum करके आता है, 1x tablets जो उसके आती हैं, तो उसके 1 या फिर 2 tablet जो दिन में 2 बार जो patient ले सकते हैं, इसी के ointment का भी option आपक इकम का, तो वो भी आप जहाँ पे neurons damage हुई है, वो area में जो आपलाई कर सकते हैं, दो या फिर दिन में 3 बार, फिर backzone का भी ये same content available होता है, तो ये भी जो आप यूज़ कर सकते हैं, तब बात आती है कि किस तरह से prescribe के जाते हैं, तो सबसे पहले एक ऐसा medication, जो B12, B6 और B1 अगरा vitamins provide कर दी है, तो Maconor Fort या फिर Neurobian Fort, कोई भी एक option आप यूज़ कर सकते हैं, जो हमने 1 से 8 नंबर के options में देखा, फिर एक injection लगवाना जरूरी है per week, कि Neurokind Gold का injection या फिर Neurokind Gold के साथ वो सूट नहीं हो रहा, तो दूसरा जो हमने देखा, Neurobian Fort के जो injection है, वो भी जो व Plus का tablet combination में, या फिर Prega Walen, या फिर Gabapentene, जो भी पेशन को सूट, यह एक तिसरा option यहाँ पर जरूरी है, और चौथा, कोई एक cream या फिर oint pen, तो इस तरह से proper prescription एक तयार हो सकता है, Neuropein को solve करने के लिए, तो यहाँ पर आपको मैं एक request करूँगा, कि जरूर से वीडियो को share करें, अलग-अलग WhatsApp groups के अंदर, वीडियो को like करें, जरूरी comments करें, और जरूर से हमारी channel को जिवाप subscribe करें, तो ऐसे सीखना है, बहुत सारी दववाईों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो medicine course को join कर सकते हैं, तो यह course को join करने के लिए, आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, या description box में मिल जाएगी, so good luck and all the best.